सौभाग्यशाली बनना है तो आजमाएँ यह बीस सरल उपाय। ग्रहों की अनिष्टदायक स्थिति को शुभ मंगल में बनाने के लिए कुछ सरल उपाय करें तो निश्चित ही शुभदायक परिणाम मिलते हैं। यह उपाय आसान है और सरलता से अपनाए जा सकते हैं। एक, सुबह उठते ही माता पिता गुरु एवं वृद्धजनों को प्रणाम नित्य करें तथा उनका आशीर्वाद प्राप्त करके नित्य अच्छे फल प्राप्त करें। दो, रोज गाय को गुड़ रोटी दें। हो सके तो गाय का पूजन करके आज के दिन यह कामधेनु वांछित कार्य करेगी, ऐसी प्रार्थना करें। तीन, रोज कुत्तों को रोटी खिलानी चाहिए, पक्षियों को भी दाना डालें तो शुभ है। चार, यदि आपके शहर या गाँव के पास तालाब, नदी या सागर हो तो उसमें कछुए और मछलियों को आटे की गोलियाँ बनाकर खिलानी चाहिए। पाँच, प्रतिदिन चील कौवों को खाने पीने की वस्तुओं में से कुछ हिस्सा अवश्य डालना चाहिए तथा गौग्रास भी भोजन करते समय नियमित निकालें। छः, घर आए अतिथियों की सेवा निष्काम भाव से करनी चाहिए। उनकी ओर से प्राप्त संदेश ध्यान से सुनकर योग्य संदेश का अनुकरण करना चाहिए। सात, हमेशा प्रातःकाल भोजन बनाते समय माताएँ बहनें एक रोटी अग्निदेव के नाम से बनाकर घी तथा गुड़ से बृहस्पति भगवान को अर्पित करें। इससे घर में वास्तु पुरुष को भोग लग जाता है। इससे अन्नपूर्णा भी प्रसन्न रहती हैं। आठ, प्रातः स्नान करके भगवान शंकर के शिवलिंग पर जल चढ़ाकर 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र की पूजा से युक्त दंडवत नमस्कार करना चाहिए। नौ, स्नान के पश्चात प्रातः सूर्य नारायण भगवान को लाल पुष्प चढ़ाकर बार बार हाथ जोड़कर नमस्कार करना चाहिए। दस, प्रत्येक शनिवार को पीपल के वृक्ष पर जल, कच्चा दूध थोड़ा चढ़ाकर सात परिक्रमा करके सूर्य, शंकर, पीपल इन तीनों की विधिपूर्वक पूजा करें तथा चढ़े जल को नेत्रों से लगाएँ और पितृदेवाय नमः भी चार बार बोलें तो राहु, केतु, शनि, पितृ दोष का निवारण होता है। ग्यारह, प्रातःकाल सूर्य के सम्मुख बैठकर एकांत में भगवत भजन या मंत्र या गुरु मंत्र का जप करना चाहिए। बारह, यथाशक्ति कुछ न कुछ गरीबों को दान देना चाहिए। तेरह, सेवा के बाद यश प्राप्ति की भावना नहीं रखें। चौदह, अभक्ष्य वस्तुओं को कभी ग्रहण नहीं करना चाहिए। पंद्रह, प्रत्येक प्राणी के प्रति यथाशक्ति दया, स्नेह तथा सेवा की भावना रखें। सोलह, रविवार या मंगलवार को कर्ज नहीं लें, लेना पड़े तो बुधवार को कर्ज लें। सत्रह, मंगलवार को कर्ज चुकाना चाहिए तथा यह भी ध्यान रखें कि संक्रांति हो अथवा वृद्धि योग हो अथवा हस्त नक्षत्र हो, तब कर्ज नहीं लें। अठारह, नियमित रूप से घर की प्रथम रोटी गाय को तथा अंतिम रोटी कुत्ते को दें तो घर में रिद्धि सिद्धि का आगमन एवं भाग्योदय होगा। उन्नीस, पितृदोष से मुक्ति के लिए नित्य महागायत्री के महामंत्र की नियमित साधना करें तथा श्री रामेश्वर धाम की यात्रा कर वहां पूजन करें। बीस, शुक्रवार को नाखून काट सकते हैं, गुरुवार को नाखून न काटें। ये छोटे छोटे से उपाय अपनाकर आप भाग्यशाली बन सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।